BUDHIYA KI SHADI। गांव के बाहर एक छोटी सी झोपड़ी में बुधिया नाम की एक वृद्ध महिला रहती थी। उसकी उम्र लगभग अस्सी साल की थी, लेकिन उसकी आंखों में अब भी जिंदगी की चमक थी। गांव के लोग उसे बुढ़िया कहकर बुलाते थे और वह भी अपने इस नाम से कभी बुरा नहीं मानती थी। उसका असली नाम शायद कोई नहीं जानता था। बुधिया के पास कोई परिवार नहीं था, न कोई बच्चा, न पति। वह अकेले ही अपनी जिंदगी बिता रही थी। गांव के लोग उसकी ओर दया से देखते थे। कभी कभी कोई उसे खाने का सामान दे जाता था और कुछ लोग उसकी मदद के लिए घर के छोटे मोटे काम कर दिया करते थे। बुधिया का जीवन इस तरह से चल रहा था। वह खुश थी क्योंकि उसे दुनिया से कोई उम्मीद नहीं थी। लेकिन उसकी जिंदगी में एक दिन ऐसा मोड़ आया जिसने सबको चौंका दिया। यह कहानी शुरू होती है जब एक दिन गांव में नया सरपंच चुना गया। नया सरपंच युवा और तेज तर्रार था। उसने गांव के विकास के लिए कई योजनाएं बनाई थीं। एक दिन वह बुधिया के घर के पास से गुजर रहा था, तभी उसकी नजर उस पर पड़ी। वह सरपंच के सामने आई और धीरे से बोली, बेटा, मेरे घर का दरवाजा टूट गया है, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? सरपंच ने उसकी बात सुनी और फौरन उसकी मदद करने का आश्वासन दिया। उसी दिन उसने गांव के कुछ युवकों को भेजा जो बुढ़िया का दरवाजा ठीक कर गए। बुढ़िया ने सरपंच को दिल से आशीर्वाद दिया। कुछ दिनों बाद सरपंच को एक विचार आया। उसने सोचा कि बुढ़िया इतनी अकेली क्यों रहती है, क्यों न उसकी शादी करवा दी जाए। यह विचार पहले तो मजाक सा लगा, लेकिन फिर उसने इसे गंभीरता से लिया। उसने सोचा, शादी जीवन का एक अहम हिस्सा होती है। हर किसी को कंपेनियनशिप की जरूरत होती है और अगर बुढ़िया की शादी हो जाए तो उसका अकेलापन भी खत्म हो जाएगा। सरपंच ने इस विचार को गांव वालों के सामने रखा। पहले तो लोग हंसे, फिर सोच में पड़ गए। बुढ़िया की शादी, यह तो अजीब बात थी। आखिर बुधिया की उम्र अब शादी करने की नहीं थी। लेकिन सरपंच का तर्क था कि जीवन की कोई उम्र नहीं होती। अगर बुधिया खुश है और किसी के साथ रहना चाहती है तो इसमें क्या बुराई है। बात गांव में फैल गई। लोग आपस में इस पर चर्चा करने लगे। कुछ लोग इस विचार का समर्थन कर रहे थे तो कुछ इसे मजाक समझ रहे थे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल था, आखिर बुढ़िया से शादी करेगा कौन? सरपंच ने इस सवाल का भी हल निकाल लिया। उसने गांव के कुछ बुजुर्ग पुरुषों से बात की जो अकेले रहते थे। इनमें से एक था रामलाल। रामलाल की उम्र भी लगभग सत्तर साल की थी और वह भी अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद अकेला रह रहा था। रामलाल से जब सरपंच ने बात की तो वह पहले तो हिचकिचाया, लेकिन फिर उसने सोचा, क्यों नहीं, बुधिया तो एक भली औरत है। अगर मैं उसके साथ रहूं तो हमारे दोनों के अकेलेपन का अंत हो सकता है।
रामलाल ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। गांव में यह खबर आग की तरह फैल गई। बुधिया की शादी होने वाली थी। यह सुनकर गांव वाले उत्सुक हो गए। सभी जानना चाहते थे कि बुढ़िया इस पर क्या कहेगी। जब सरपंच बुधिया के पास गया और उसे शादी का प्रस्ताव दिया तो बुढ़िया पहले तो चौंक गई। उसकी आंखों में अजीब सी चमक आ गई। उसने हंसते हुए कहा, इस उम्र में शादी, ये क्या मजाक है? लेकिन सरपंच ने उसे समझाया, बुढ़िया, यह मजाक नहीं है। तुम अकेली हो और रामलाल भी अकेला है। तुम दोनों एक दूसरे का साथ दे सकते हो। शादी सिर्फ जवानों के लिए नहीं होती, यह जीवन का एक खूबसूरत हिस्सा है। बुधिया ने कुछ देर सोचा, फिर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, मेरी पूरी जिंदगी ऐसे ही गुजर गई। कभी सोचा भी नहीं था कि इस उम्र में कोई मुझसे शादी करने की बात करेगा। अगर रामलाल तैयार है तो मुझे कोई आपत्ति नहीं। शादी की तैयारी शुरू हो गई। गांव में यह एक ऐतिहासिक घटना बन गई थी। लोग बुधिया की शादी को लेकर बेहद उत्साहित थे। सभी अपनी तरफ से मदद कर रहे थे। महिलाएं बुधिया के लिए नए कपड़े बना रही थीं और पुरुष मंडप सजाने में लगे थे। शादी का दिन आ गया। गांव में हर कोई इस अनोखी शादी को देखने के लिए जमा हुआ था। बुधिया को एक नई साड़ी पहनाई गई थी। उसकी आंखों में खुशी और नयापन था। रामलाल भी तैयार होकर मंडप में बैठा था। पूरे गांव में खुशी का माहौल था, जैसे किसी युवा जोड़े की शादी हो रही हो। शादी के रस्में शुरू हुई। पंडित जी मंत्र पढ़ रहे थे और बुढ़िया और रामलाल एक दूसरे के गले में वरमाला डाल रहे थे। गांव के लोग तालियों की गड़गड़ाहट में खुशी मना रहे थे। सबकी आंखों में एक खास चमक थी, क्योंकि यह सिर्फ एक शादी नहीं थी, बल्कि जीवन के प्रति एक नया नजरिया था। शादी के बाद बुधिया और रामलाल एक साथ रहने लगे। उनका जीवन पहले से बेहतर हो गया था। गांव के लोग भी अब उन्हें और ज्यादा सम्मान देने लगे थे। बुधिया और रामलाल एक दूसरे का ख्याल रखते और उनके जीवन में नई उमंग आ गई थी। गांव में बुधिया की शादी की चर्चा सालों तक होती रही। लोग इसे एक मिसाल के रूप में देखते थे कि जिंदगी में कभी भी कुछ नया और अच्छा हो सकता है, चाहे उम्र कुछ भी हो।